तो दोस्तो आपको एक laptop लेना है और भजट 25 से 30 जार रुपेगा है और confused में है कि आपके लिए कौन सा best प्गिरेगा तो मैं आपको बदा दोस्तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है क्योंकि इस वीडियो में आपको ऐसे 5 laptop बदाने वालों जो आपको definitely पसंद इस लिस्ट की दोस्तो मैं आपको खासियत बदा दू कि इस लिस्ट में आपको बदा दू कम से कम हमने i3 का एर्थ जनरेशन वाला processor सामिल किया है और 4GB की RAM के सासा 1TB के hard disk भी सामिल किया है तो overall दोस्तो ये जिने भी laptop में बदाने वाला हो इनकी price दो 25 से 30 जा रुपे बेस साथ में notification bell को on कर लिजीगा जिसे हमारी आने वाली वीडियो की notification आपको मिल दे रहे तो ऐसे वो कौन से laptop है चले दोस्तो डालते हैं वीडियो पर नचल नमस्का वाश्तो मैं सिवम चोहान एक बर आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे बास वीडियो चल यह display आपको full HD प्लस आपको display देखने को मिलती है वही दोस्तो बात कर रहे प्रोसेसर की तो मैं आपको बताना चाओंगा इसमें आपको Intel का i3 वाला एर्थ जनरेशन का प्रोसेर आपको देखने को मिल जाता है और मार्केट में इस टाइम पर दोस्तो आपको पता है एर्थ के starting में ही बताया था जितने भी हुई और आगे के laptop में बताऊंगा उन सारे में आपको चार्जीबी गिरेम और वन टीवी की hard X देखने को मिलेगी वही बात करें दोस्तों OS की तो मैं आपको बताना चाओंगा यह window 10 home के साथ आएगा जो कि इस time पे market में latest window है और वही price करें दोस्तों तो इसकी price 30,000 रुपई है 30,600 रुपई 30,500 रुपई आपको देखने को मिलती है और offers में इसको आप सस्ते में भी खरी सकते हैं good laptop है दोस्तों अगर आपका budget 30,000 रुपई है तो मैं आपको Acer iSpire 3 के बारे में जो उससे recommend करना समगा चले दोस्तों बात करेंगे मे laptop को list में सामिल करने की बीछे एक और बहुत बड़ा region था वो है इसका दोस्तों fingerprint sensor इसमें आपको दोस्तों fingerprint sensor भी देखने को मिल जाते है अगर आपको थोड़ी सी कम display वारा चाहिए मतलब आपको छोटी display वारा laptop चाहिए तो मैं आपको इस laptop के लिए ज़रू से recommend करना यहाँ पे इसके processor की तो यहाँ पे भी आपको दोस्तों Intel का i3 वाला Air generation का processor देखने को मिल जाता है वही RAM की बात करें और hardest की बात करें तो 4GV की RAM और दोस्तों मैं बता दो 1TV की hardest इसमें भी आपको देखने को मिल जाती है और ये भी दोस्तों window 10 home के साथ आएंगे 64 bit की लेपटाप कमपनी है और इसमें आपको fingerprint sensor देखने को मिलता है तो अगर आपको चाहिए fingerprint sensor वाला कोई laptop तो मैं जगो से दोस्तों आपको डेल वाश्रो 3480 के बारे मैं recommend करना चाहूंगा जाकर के easy तरीके से आप इसको Amazon या Flipkart से खरीज सकते हैं तेले दोस्तों बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की तीसे नमबर लेपटाप की तरफ जो में लिस्ट में लिनेवो की तरफ से आता लिनेवो ने ये हाली में launch किया इसका नाम दोस्तों लिनेवो iPad S145 अब दोस्तों मैं इसकी भी डिस्प्ले के बारे में बात करना चाहूंगा तो यहां पे भी आपको 15.6 इ देखने को मिल जाती है प्रोस्तर भी आपको वही सेम देखने को मिल जाता है इंटेल का i3 वाला वह भी एस जनेशन का वहीं दोस्तों OS की बात करो तो यहां पे भी आपको बिंडो 10 हॉम बाली देखने को मिलेगी जो 64 विट की है लेकिन कमाल के पाटरी लाइफ है वह 5-6 गंटे की है बाकी के लेटप दीगे उतनी नहीं चलती है उनमें बैटरी लेकिन इसमें आपको कमाल की बैटरी देखने को मिल जाती है 5-6 गंटे की और हां दोस्तों यह भी 4GB और 1TV हार्ड डेस के साथ आएंगे प्राइस की बात करें दोस्तों 28,500 28,400 रुपे में देखने को मिल जाएगा तो लिनेवो के अगर आप फैने लिनेवो का अगर आपको कोई लैप्टॉप चाहिए तो मैं आपको जो उसे लिनेवो आईपेड एस 145 के बारे में रेकमेंट रशामगा आप जाकर के फ्लिपकार्ट से या एमाजॉन से खरीद सकते हैं चले दोस्तों बा प्रोस्तों देख में मिल जाता है 4GB की RAM और 1TB की hard इसके साथ आता है गुड लैप्टॉप है अगर दोस्तों मैं आपको highly recommend करना चाहूँ तो मैं आपको ASUS का जरू से laptop recommend करना चाहूँगा जो कि है ASUS VO15 इसकी price दोस्तों मैं आपको बदा दू 30,500 रुपे है और offer के टाइम आपको और भी ज़्यादा सस्ता देखने को मिल जाता है वैसे दोस्तों जितने भी मैंने आपको laptop बदाये उन सबकी price दोस्तों around 30,000 रुपे है और सब में आपको वही सारे के सारे features आपको देखने को मिल जाते है अब depend दोस्तों आपके उपर करता है कि आप किस company की site जाना तो overall दोस्तों ये भी जो चौते नंबर का laptop था ये भी कमार का laptop है अगर आप चाहें तो आस उसका vivo 15 भी purchase कर सकते अब दोस्तों डालेंगे नजर लिस्ट के last number laptop की जो की 50 नंबर पे आता है ये again दोस्तों Acer की दरफ से आता है इस स्टार्टिंग में पहले नंबर पर laptop बताय जादा उसका successor बन कर गया है जिसका नाम है दोस्तो Acer Aspire 5S इसमें दोस्तों आपको 15.6 इंच की display देखने को मिल जाती है ये भी display आपको full HD display देखने को मिलती है वही प्रोस्तर की बात के रहे तो ITL का i3 वाला air sensation का प्रोस्तर देखने को मिलता है overall दोस्तों वही सारे के सार ये features आपको इसमें देखने को मिलते है तो इसमें कुछ नया क्या है ये successor कैसे बन कर गया है तो मैं आपको जो से कहना चाहूंगा वो है इसका main cheese battery इसमें आपको 7-8 घंटे की battery का backup देखने को मिल जाता है अब बात कर दोस्तों यहां पर इसकी price की तो 33-34,000 रुपे दोस्तो battery भी जादा है अगर आपको एक long life वाला battery वाला laptop चाहिए तो मैं आपको जो से दोस्तों Acer का Aspire 5S recommend कर सकता हूं वैसे अगर आप नहीं चाहते कि आपकी battery बहुत जादा चले तो आप अगेर उसके जा सकते है जिसका नाम है दोस्तों Acer Aspire 3 वो भी laptop दोस्तों कमाल का laptop है आ आप दोनों में से चूज कर सकते हैं कि आपको ज्यादा battery वाला चाहिए या कम battery वाला चाहिए वो दोस्तों depend करता है आपके budget की उपर क्योंकि इसकी price थोड़े सी 3-4,000 रुपे महगी है comparison to Acer Aspire 3 वैसे अगर आप चाहें तो Amazon या Flipkart से purchase कर सकते हैं चले दोस्तों इस वीड कहना चाहूँगा अच्छी laptop है इस टाइम पर market में valuable money price वाले laptop है आप जरू से इन मैंसे एक पिक कीजेगा और definitely दोस्तों आप अच्छा laptop खरीद पाएंगे अपने budget के साथे वैसे दोस्तों कैसी लगे आपको ये वीडियो हमें comment में बता के जाना और हाँ दोस्तों अगर प अगर मैं कहना चाहूँगा बने हुए है चैनल पर subscribe नहीं गया तो subscribe करके notification bell को on कर लेना बागी और भी interesting वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर budget कर सकते हैं या link सभी की मैंने discussion box में दी है वहां से जाकर के मेरी और भी वीडियो आप देख सकते हैं मैं फिर आपको है ऐसे ही किसी interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye